पंचायती राज दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल संबोधन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि पंचायती राज दिवस का ये दिन ग्रामीण भारत के नवनिर्माण के संकल्पों को दोहराने का एक महत्वपूर्ण अवसर होता है। ये दिन हमारी ग्राम पंचायतों के योगदान और उनके असाधारण कामों को देखने, समझने और उनकी सराहना करने का भी दिन है। हाल ही में अनेक राज्यों में पंचायत चुनाव संपन्न हुए हैं और बहुत जगह अभी पंचायत चुनाव चल भी रहे हैं। इसीलिए आज हमारे साथ बहुत से नए साथी भी हैं। मैं सभी नए जनप्रतिनिधियों को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। आज गांव और गरीब गरीब को उसके घर का कानूनी दस्तावेज देने वाली बहुत ही बड़ी और अहम योजना स्वामित्व योजना को भी पूरे देश में लागू किया गया है।
आज गांव और गरीब को उसके घर का कानूनी दस्तावेज देने वाली बहुत ही बड़ी और अहम योजना स्वामित्व योजना को भी पूरे देश में लागू किया गया है। यह वर्ष जिन स्थानों पर यह योजना पिछले वर्ष जिन स्थानों पर ये योजना प्रारंभ की गई, वहां के अनेक साथियों को प्रॉपर्टी कार्ड भी दिए गए हैं। इसके लिए भी इस काम में जुड़े हुए और समयबद्ध तरीके से आगे बढ़ाने का प्रयास करने वाले सभी साथियों का भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन और शुभकामनाएं देता हूं।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज पंचायती राज दिवस के मौके पर देश को संबोधित किया। इस दौरान पीएम मोदी ने स्वामित्व योजना की सराहना करते हुए पूरे देश में इस योजना के शुभारंभ के बारे में जानकारी दी। साथ ही राष्ट्रीय पंचायती दिवस के मौके पर पीएम मोदी ने संबोधित करते हुए जो नए जनप्रतिनिधि इस इस बार पीएम मोदी के संबोधन से जुड़े थे, उन्हें भी शुभकामनाएं दी हैं। साथ ही उनका स्वागत भी किया गया।